आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे दोस्तों balbir singh की। balbir singh जो एक शानदार खिलाड़ी थे, one of the greatest sports person that India ever produced, balbir singh। इनकी वजह से भारत ने hockey में गोल्ड मेडल जीते ओलंपिक्स में। आज तो हम एक ब्रॉन्ज मेडल के लिए तरसते हैं, लेकिन hockey का इतिहास शानदार है भारत का। भारत के स्पोर्ट्स हिस्ट्री की अगर आप बात करें, भारत की स्पोर्टिंग हिस्ट्री hockey से ही शुरू होती है। hockey हमारा नेशनल गेम है। पता है क्यों? क्योंकि भारत ने hockey में कमाल किया है लगातार दोस्तों। उन्नीस, नाइनटीन थर्टी से लेकर, नाइनटीन थर्टी टू से लेकर 1972 तक हमने लगातार ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीते हैं, आई मीन मेडल जीते हैं। 1964 तक तो हमको लगातार गोल्ड मेडल मिले, एक बार सिल्वर मिला था, उसके बाद हमको बार बार गोल्ड मेडल मिले हैं। 1948, 52, 56, जब भी ओलंपिक्स होता था भारत गोल्ड मेडल लेके आता था hockey में। इतना शानदार इतिहास है भारत का। और 1975 में भी भारत ने वर्ल्ड कप जीता। एकमात्र वर्ल्ड कप भारत ने hockey में 1975 में जीता है। लेकिन पता है क्यों? balbir singh की वजह से। 1975 में balbir singh थे hockey के मैनेजर, इंडियन टीम के मैनेजर थे hockey टीम के। और 1948, 52, 56 में भी जब भारत ने गोल्ड मेडल जीता तब भी balbir singh थे, कैप्टन थे वो इंडियन टीम के। आज भी ओलंपिक के फाइनल में मोस्ट गोल्स का रिकॉर्ड balbir singh के नाम में, 5 गोल मारे थे दनादन और भारत को गोल्ड मेडल जिताया था। बड़ी दुखद खबर आ रही है दोस्तों, इनका 96 साल की उम्र में निधन हो गया है। लेकिन शानदार करियर, ना सिर्फ भारत में इनकी रिस्पेक्ट की जाती है बल्कि ओवरसीज भी। ब्रिटेन में इनकी बहुत रिस्पेक्ट की जाती है। पूरी दुनिया जहां पे भी hockey खेला जाता है और जहां पे नहीं भी खेला जाता है, balbir singh का नाम सबने सुना है। पाकिस्तान में तो इनकी बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट की जाती है। पाका-, पाकिस्तान के hockey player इनकी तारीफ करते हुए नहीं थकते। मैंने बहुत सारे इंटरव्यूज देखे दोस्तों, बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़े, उसमें बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट दी गई है balbir singh को, और वाकई में कमाल के प्लेयर थे, शानदार खिलाड़ी। तो आज हम balbir singh की biography को देखेंगे, hockey को इतनी ऊपर कैसे ले गए और कैसे खेलते थे ये। ध्यानचंद की तरह बहुत बड़े प्लेयर नहीं थे कि एक बार अगर बॉल आ गई तो सीधा गोल पोस्ट में, बट एक टीम प्लेयर थे, एक बार बॉल आ गई तो गोल फिर होके रहता था। समझ रहे हैं? तो ये चीज है। सिर अंडरस्कोर रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। कमाल की किताब लिखी है गौरव सर ने, फेलियर टू ट्रायम्फ। इसको StudyIQ की वेबसाइट से प्री बुक करिए। StudyIQ का ऐप आ गया, आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। दोस्तों अगर हम balbir singh की बात करें तो balbir singh जैसा कि मैंने बताया इनके गोल्डन करियर जो है, अगर हम इनके गोल्डन एरा की बात करें तो वो 1950s में था। 1948 में बॉम्बे ट्रायल्स हुए, इनको सिलेक्ट किया गया, भारत की तरफ से ये गए hockey खेलने, कैप्टन थे। और उसके बाद इन्होंने 1948 में भारत को गोल्ड मेडल जिताया। फिर 1952 में वाइस कैप्टन थे, फिर भारत गोल्ड मेडल लेके आया। 1956 में कैप्टन थे, फिर भारत 1956 में तो जो फाइनल था वो पाकिस्तान के साथ हुआ था, है ना। पाकिस्तान के साथ कमाल की हिस्ट्री रही है इनकी। आ, पाकिस्तान में दोस्तों ऐसा है कि <laughs> बहुत सारे प्लेयर तो ऐसे थे, पार्टीशन होने से पहले balbir singh के साथ खेलते थे। बहुत सारे पाकिस्तानी प्लेयर्स जो हैं वो balbir singh के साथ खेलते थे, लेकिन जब पार्टीशन हुआ तो पाकिस्तान अलग हो गया, पाकिस्तान की टीम अलग। जो इनके साथ खेलते थे वही इनके खिलाफ खेल रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद balbir singh ने कभी हार नहीं मानी। balbir singh की एक बहुत बड़ी बात थी, कभी भी डिमोटिवेट नहीं करते थे इनके प्लेयर्स जो इनके साथ खेले और जो इनके जूनियर्स रहे हैं। जब balbir singh कोच थे, balbir singh रिटायर भी हुए, मतलब रिटायर हुए जब hockey से, तो indian hockey टीम के मैनेजर बने और कोच बन गए, ठीक है। तो बताते हैं जो इंडियन टीम है, indian hockey टीम है, वो बताते हैं कि बलबीर से बलबीर सर जो थे वो इतने आ, समझदार थे, हम लोग को इतना समझते थे, कभी प्रेशर नहीं क्रिएट किया, कभी भी प्रेशर नहीं डालते थे, हमेशा मोटिवेट करते थे। वो बोलते थे कि जिस तरीके से अर्जुन महाभारत ने, महाभारत में अर्जुन ने जिस तरीके से युद्ध लड़ा, उसी तरीके से मैदान पे तुम युद्ध लड़ो, सिर्फ मछली की आंख दिखनी चाहिए और कुछ भी नहीं। यूनिक वे ऑफ स्टाइल था इनका मोटिवेशन का, और हमेशा मोटिवेट करते थे। अगर हम बुरा भी खेल गए तब भी हमको कभी भी डांटते नहीं थे, बट इनडिसिप्लिन कभी भी बर्दाश्त नहीं करते थे। हाईली डिसिप्लिन्ड थे, टीम में इनडिसिप्लिन्ड नहीं बर्दाश्त करते थे, बहुत डांट पड़ती थी और बहुत पोलाइट, बहुत काइंड, ये तो हर कोई बोलता है। balbir singh के साथ मोहितुल्ला खान जो पाकिस्तान के साथ खेलते थे, जब पाकिस्तान ने सिल्वर मेडल जीता था तो मोहितुल्ला खान जो है वो पाकिस्तान की टीम के सदस्य थे। तो वो बताते हैं कि balbir singh ना सिर्फ एक बहुत अच्छे hockey खिलाड़ी थे बल्कि एक बहुत अच्छे इंसान भी थे। आप जब भी उनसे मिलते वो हमेशा झुक के अच्छे से और ह्यूमरस, हमेशा हंसाते रहते, समझ रहे हैं। खैर सिखों का ह्यूमर, ह्यूमर जो है वो कमाल का होता है, हमेशा जोक्स क्रैक करते रहते हैं, मजा आ जाती है। तो अगर balbir singh की बात करें, balbir singh senior इनको बोला जाता था, तो कमाल का शानदार करियर रहा। मोहाली में छियानवे साल की उम्र में इनका देहांत हो गया दोस्तों। 18 मई को इनकी तबीयत खराब हुई, ठीक है, ब्रेन में वैसे ही क्लॉट था, बीमार चल ही रहे थे, उम्र ज्यादा हो गई थी दोस्तों, छियानवे साल के थे, ठीक है, तो बीमार चल ही रहे थे। फिर इनको निमोनिया भी हो गया था, जिसकी वजह से इनकी, इनका देहांत हो गया बीती रात, समझ रहे हैं।
अब हम देखते हैं कि ये कैसे hockey के इतने बड़े प्लेयर हो गए। पूरी दुनिया ने इनको एक्नॉलेज किया है दोस्तों। आपको बता दूं कि he was named among world 16 greatest icons. समझ रहे हैं, दुनिया भर के 16 जो ग्रेटेस्ट आइकन्स है ना, उनमें भी इनका नाम है अक्रॉस ऑल स्पोर्ट्स। इतना बड़ा इनका नाम है, ठीक है। ऐसा है कि ये जो इनके पिताजी पिताजी जो थे वो फ्रीडम फाइटर थे, ठीक है, वो क्रांतिकारी थे। और balbir singh कभी समझ नहीं पाते थे कि मेरे जो पापा हैं, मेरे जो पिताजी हैं, वो अपने देश से इतना प्यार क्यों करते हैं। जब भी तिरंगा आता है उनके सामने हमेशा खड़े क्यों हो जाते हैं, सल्यूट क्यों करते हैं। बहुत ज्यादा जान न्योछावर करते थे इनके पिताजी अपने देश के लिए, देश के लिए लड़ते थे। लेकिन बाद में balbir singh को समझ में आया ये, जब balbir singh खुद देश के लिए खेले तब उनको पता चला कि देश होती क्या चीज है। तो हम ये देखते हैं कि एक फ्रीडम फाइटर के बेटे थे balbir singh. तो फ्रीडम फाइटर थे balbir singh, ब्रिटिश साम्राज्य से बिल्कुल नफरत करते थे। पंजाब का तो वैसे ही आपको पता ही है। अब उस समय आपको पता ही है पंजाब में, पंजाब और इधर ब्रिटेन का अगर बात करें, पंजाब और ब्रिटिश का 36 का आंकड़ा था, है कि नहीं। बहुत गुस्से में पंजाबी तो बहुत गुस्से में रहते थे ना ब्रिटिश की पॉलिसी से। ज्यादातर जो फ्रीडम मूवमेंट है वो तो पंजाब, या तो पंजाब से स्टार्ट हुए या फिर बंगाल से स्टार्ट हुए, समझ रहे हैं। तो अगर हम बात करते हैं balbir singh, तो बहुत ज्यादा गुस्सा तो था ही, क्योंकि इनके पिताजी को बार बार जेल में डाल दिया जाता था, बहुत गुस्सा था। अब कहानी शुरू होती है दोस्तों जब ये स्कूल में, जब ये कॉलेज में पढ़ते थे, ठीक है, नेशनल कॉलेज में पढ़ते थे ये, नेशनल कॉलेज जो कि लाहौर में था, ठीक है, वहां पढ़ते थे। अब आपको पता ही है दोस्तों, अगर हम बात करते हैं पंजाब की, तो पंजाब जो है आज का जो पाकिस्तान में पंजाब है जिसकी कैपिटल लाहौर है, और अभी भारत का जो पंजाब है पूरा कंबाइंड था, पार्टीशन के बाद अलग हो गया, बड़ी दुखद स्टोरी है, मैंने कवर की है, है ना। तो हम ये देखते हैं, तो इनको बोला कि तो ये नेशनल कॉलेज में पढ़ते थे, hockey बहुत बढ़िया खेलते थे, hockey इतना अच्छा खेलते थे कि दूर दूर से इनको लोग देखने आते थे, इतना बेहतरीन hockey. तो हरबैल सिंह उस समय काफी जाने माने hockey प्लेयर, उन्होंने इनको स्पॉट किया और हरबैल सिंह ने बोला कि बेटा ऐसा है, तुम नेशनल कॉलेज छोड़ो और खालसा कॉलेज अमृतसर आओ, वहां पे ज्यादा अच्छी फैसिलिटीज है hockey की, तुम hockey में बहुत अच्छा खेलोगे, खालसा कॉलेज आओ। पहले तो ये नहीं माने, लेकिन बाद में ये मान गए। लेकिन इनकी फैमिली कैसे माने भाई, कॉलेज शिफ्ट हो रहा है ना, एक कॉलेज से दूसरे कॉलेज जाना, वो भी खेल के लिए। तो इन्होंने किसी तरीके से फैमिली को मनाया और उसके बाद ये नेशनल खालसा कॉलेज चले गए जो अमृतसर में है, परमिशन मिल गई इनको, और वहां पे इन्होंने खेलना शुरू किया। पंजाब यूनिवर्सिटी की तरफ से खेले, और जब ये पंजाब यूनिवर्सिटी की तरफ से खेलते थे दोस्तों तो कैप्टन रहे यूनिवर्सिटी के। 42, 43, 45 में जो कंपटीशन हुए जीत हासिल हुई, वहां से नजर में आ गए। इसी दौरान दोस्तों उस समय के जो आईजी थे जॉन बेनेट, अंग्रेज, अब अंग्रेजों से बहुत पसंद नहीं करते थे, मैंने अभी बताया ना अंग्रेजों की हिस्ट्री जो है वो हो, मतलब पंजाब और अंग्रेजों का 36 का आंकड़ा था, ये आपको पता ही है। 1945 में क्या हुआ, 1945 में जॉन बेनेट जो कि आईजी थे उस समय पंजाब के, उन्होंने इनको खेलते हुए देख लिया, बल, अ, अ, balbir singh को खेलते हुए देख लिया।
अब ये फ्लैट हो गए, सरेंडर कर दिया इन्होंने। उन्होंने कहा कौन है यार ये लड़का, एक बार इसके पास बॉल आ जाती है सीधा गोल पोस्ट में ही जाती है, इसको बुलाओ। बुलाया balbir singh को। जॉन बेनेट ने बोला कि ऐसा है कि तुमको तो नेशनल लेवल पे खेलना चाहिए, तुम हमारे लिए खेलो। अब balbir singh को पसंद तो थे नहीं ब्रिटिशर। balbir singh ने सोचा, मना कर दिया। balbir singh तो छोड़ के भाग गए। जब बहुत ज्यादा प्रेशर, अ, बना जॉन बेनेट की तरफ से कि इसको hockey खिलाओ, नेशनल लेवल पे ये hockey खेले, तो तो छोड़ के भाग गए। सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट इन्होंने इनकी टीम को ज्वाइन कर लिया था कि नहीं खेलूंगा मैं ब्रिटिश की तरफ से। लेकिन उसके बाद जॉन बेनेट इनको पकड़ के लेके आए, हथकड़ी पहना के इनको पकड़ के लेके, और जॉन बेनेट ने बोला या तो तुम हमारे लिए hockey खेलोगे या फिर जाओ जेल। तो इनके पास, balbir singh के पास कोई चारा ही नहीं था, इन्होंने hockey खेलना शुरू किया। और फिर जब इन्होंने hockey खेलना शुरू किया, रुके ही नहीं। पहले ही इनका बहुत अच्छा रिकॉर्ड था, फिर जब नेशनल लेवल पे इन्होंने hockey खेली तो एक के बाद एक इन्होंने चैंपियनशिप जीती। फर्स्ट नेशनल चैंपियनशिप इन्होंने 1946 में जीती और अगले 14 साल तक इनका शानदार करियर रहा। समझ रहे हैं? आपको बता दूं कि, अ, पार्टीशन से पहले ये अली शाह दारा के साथ खेलते थे। अली शाह दारा, पार्टीशन के बाद अली शाह दारा की बात करें तो ये पाकिस्तान की तरफ से खेलने लगे। अली शाह दारा और balbir singh बहुत अच्छे दोस्त हैं, दोनों साथ में खेलते थे। अली शाह दारा, मोहम्मद शाहरुख, ये सब सा-, साथ में पंजाब के लिए खेलते थे और पंजाब ने उस समय बॉम्बे को हराया था, समझ रहे, पार्टीशन से पहले। लेकिन पार्टीशन के बाद दोस्तों भारत और पाकिस्तान अलग हो गए। अब अली शाह दारा, मोहम्मद शाहरुख, मोहितुल्लाह, ये सब चले गए पाकिस्तान की टीम में। दुख बहुत ज्यादा हुआ। अब जब balbir singh को पता चला कि पार्टीशन हो गया है, दंगे हो गए हैं, लूट खसोट मचाई जा रही है, तो balbir singh को बहुत ज्यादा दुख हुआ। लुधियाना शिफ्ट हो गए। आपको पता ही है balbir singh इधर लाहौर से थे, तो इधर लु-, लुधियाना शिफ्ट हो गए। लुधियाना शिफ्ट हो गए, इनकी फैमिली यहां पे। balbir singh ने पुलिस, अ, अ, पुलिस डिपार्टमेंट को ज्वाइन किया और पुलिस के लिए खेलने लगे। पुलिस की जो टीम थी उनके लिए hockey खेलने लगे। फिर 1948 में दोस्तों बॉम्बे ट्रायल्स हुए। बॉम्बे ट्रायल्स क्यों? नेशनल टीम के लिए। भारत की अब अपनी टीम होगी, आजाद हो गया ना भारत, तो नेशनल बॉम्बे ट्रायल्स और बॉम्बे ट्रायल्स में शानदार प्रदर्शन। balbir singh को तो वैसे लेना ही था, ट्रायल क्या वो तो एक तरीके से फॉर्मेलिटी आप समझ लीजिए। तो 1948 में जब ट्रायल्स में इनको चुना गया और लंदन ओलंपिक्स में ये खेलने गए। लंदन ओलंपिक्स 1948। अब 1948 में जब लंदन ओलंपिक्स हो रहा था, ब्रिटेन से भारत का मैच, लेकिन balbir singh कैप्टन नहीं थे, किशन लाल थे कैप्टन। कैप्टन 1956 में थे ये indian hockey के। ब्रिटेन से भारत का मैच, फाइनल जो था ब्रिटेन से था। शुरुआत के दो गोल balbir singh ने मार दिए।
ब्रिटेन को कुछ समझ ही नहीं आया कि एक टाइम पे ये हमारे साथ खेलता था और अब हम ही को घुटनों पे ला दिया है। चार जीरो से फाइनल में ब्रिटेन को हराया और Balbir Singh was a hero. रातों रात balbir singh हीरो हो गए थे। खेलते तो बहुत अच्छा था, लेकिन स्टेट में इनको जाना जाता था, पूरा देश जानने लगा और hockey पूरे भारत के सर चढ़ के बोलने लगा। hockey के लिए लोग उस समय दीवाने थे। जो स्पोर्ट्स दोस्तों, जिस स्पोर्ट्स में देश अच्छा करता है, जो पब्लिक है उसी की तरफ जाती है। तो hockey में भारत का शानदार प्रदर्शन, चार जीरो से हराया ब्रिटेन को, समझ रहे हैं, और दो गोल इसमें balbir singh. लेकिन अभी आने रुकते हैं अभी। 1952 में हेलसिंकी ओलंपिक्स हुआ। इस समय वाइस कैप्टन थे ये, केडी सिंह जो थे वो कैप्टन थे hockey टीम के और ये थे वाइस कैप्टन, ठीक है। लेकिन इंडिया जो फ्लैग बेरर सेरेमनी थी उसमें ये भारत की तरफ से फ्लैग बेरर थे, ठीक है। सेमीफाइनल ब्रिटेन के साथ हुआ। ब्रिटेन तो कभी जीत ही नहीं पाया hockey में। जब balbir singh सामने होते थे ब्रिटेन थर थर कांपने लगता था, इनके खिलाड़ी जो थे। थ्री वन से हराया, तीन एक से सेमीफाइनल में ब्रिटेन को हराया और तीनों के तीनों गोल balbir singh ने मारे, हैट्रिक मारी थी balbir singh ने। फाइनल हुआ नेदरलैंड, और नेदरलैंड को पता है कितने से, छह एक से हराया, जिसमें पांच गोल balbir singh ने किए थे। और ये आज भी रिकॉर्ड है, Olympic फाइनल में किसी इंडिविजुअल द्वारा किए गए सबसे ज्यादा गोल। आज भी ये रिकॉर्ड को किसी ने नहीं तोड़ा है, ये अभी भी रिकॉर्ड है। पता है पूरे टूर्नामेंट में 1952 में कितने गोल किए थे हेलसिंकी ओलंपिक्स में? तेरह गोल मारे थे balbir singh ने। वापस आए घर, फिर एज अ हीरो स्वागत हुआ। जो Olympic, जो इंडिया का hockey एसोसिएशन था, मेहरबान इन पे, है ना। फिर 1956 का सबसे famous Olympic Melbourne Olympic. Melbourne Olympic में अगर पूरे टूर्नामेंट की बात करें, सत्ताईस गोल मारे थे balbir singh ने, सत्ताईस गोल। और फाइनल में पता है किसके साथ मैच हुआ था? पाकिस्तान के साथ। एक जीरो से पाकिस्तान को हराया। 1956 में भी हमने गोल्ड मेडल जीता। 1948, 52, 56 गोल्ड मेडल जीते हमने, समझ रहे हैं। तो ये कमाल का इनका शानदार करियर रहा। उसके बाद ये रिटायर हो गए, 1960 आते आते रिटायर हो गए। अब फिर इतना बेहतरीन करियर balbir singh को, जो hockey टीम थी और जो hockey फेडरेशन था वो खोना नहीं चाहता था। उन्नीस सौ सत्तावन में इनको पद्मश्री, पद्मश्री भी मिला। अब इनको इंडियन टीम का मैनेजर बना दिया गया। 1971 में, 75 में जो वर्ल्ड कप हुआ था ना, तो ये इंडियन टीम के मैनेजर थे। 1975 का तो दोस्तों ये वर्ल्ड कप तो यादगार है। अगर 1975 के वर्ल्ड कप की बात करें, भारत की जो टीम थी वो बिल्कुल जोश में थी, बहुत जोश में कि कुछ भी हो जाए खत्म कर देंगे उठा के। लेकिन दोस्तों भारत की 1975 के वर्ल्ड कप की बात करें, भारत की शुरुआत अच्छी नहीं हुई थी। भारत जो है अर्जेंटीना जैसी ग्रुप मैचेस में अर्जेंटीना जैसी छोटी सी टीम से हार गया था दो एक से। अब जिस आ, जब किसी टूर्नामेंट की शुरुआत हार से हो रही है तो आप समझ सकते हैं कि प्लेयर्स का क्या हाल हुआ होगा। उस समय के प्लेयर्स बताते हैं कि हम लोग बहुत परेशान हो गए थे, we were all demoralised, demotivated, लेकिन balbir singh थे ना, वो आए, कंधे पे हाथ रखा, चलता है बेटा, कोई दिक्कत नहीं है। मीटिंग बुलाई उन्होंने सबकी, बोला कोई बात नहीं, जो कल था वो हो गया, उसको हम चेंज नहीं कर सकते, जो बीत गया सो बीत गया, आज पे हमको फोकस करना है। और सबको मोटिवेट किया उन्होंने, बिल्कुल परेशान मत हो, दोबारा लड़ेंगे, दोबारा जीतेंगे। और उसके बाद भारत ने जो जर्नी शुरू की ना, रुके ही नहीं है, समझ रहे हैं, रुके ही नहीं। ग्रुप मैच में अर्जेंटीना से हारे थे 2-1 से, ठीक है। उसके बाद इन्होंने एक एक करके वेस्ट जर्मनी को सबसे पहले हराया 3-1 से, सेमीफाइनल में जगह बनाई। फिर 3-2 से मलेशिया को हराया सेमीफाइनल में, और उसके बाद फाइनल पता है किसके साथ था? पाकिस्तान के साथ, सामने पाकिस्तान टीम। तो उस समय दोस्तों आ, ये लोग प्रेयर करने के लिए, ठीक है, जो टीम थी प्लेयर करने के, प्रेयर करने के लिए मलेशिया में मस्जिद था, मलेशिया में वर्ल्ड कप हुआ था दोस्तों, कुआलालंपुर में, वहां पे एक मस्जिद था, वहां पे इबादत मांगने के लिए गए थे। तो balbir singh जब इंडियन टीम इबादत मांग के वापस आई तो पीछे पाकिस्तान की टीम खड़ी थी। तो पाकिस्तान की टीम ने बोला balbir singh से कि जो हम मांगना चाहते थे वो तो आपने मांग लिया, तो अब आपकी दुआ तो सुनी जाएगी। और ऐसा ही हुआ। 1975 में दोस्तों, अगर 1975 की बात करें, फाइनल बहुत ही थ्रिलिंग फाइनल था दोस्तों। भारत 2-1 से जीता, भारत ने पाकिस्तान को 2-1 से हरा दिया। बहुत ही थ्रिलिंग फाइनल था। और पहली बार, अभी तक तो हम सिर्फ मेडल जीत रहे थे ना ओलंपिक में, भारत ने hockey का वर्ल्ड कप जीत लिया 1975 में, ठीक है। अभी तक एक ही बार भारत ने सिर्फ और सिर्फ एक बार वर्ल्ड कप जीता है, वो है 1975 में। ये कमाल का बहुत ही गौरवान्वित पल था हमारे लिए, हर किसी ने गर्व महसूस किया। balbir singh एक सेक्युलर नेशनलिस्ट रहे, कभी भी इन्होंने किसी भी कास्ट को, रीजनलिज्म को बढ़ावा नहीं दिया। टीम में भी कभी भी इन्होंने किसी के साथ भेदभाव नहीं किया, हर किसी के साथ बहुत अच्छा व्यवहार करते थे। ये मैंने देखा है जब मैं इंटरव्यूज पढ़ रहा था, ठीक है, जब मैं हिंदुस्तान टाइम्स के आर्टिकल्स पढ़ रहा था, इंडियन एक्सप्रेस के, तो उनमें जो उनके टीममेट्स थे, एक बात सबकी कॉमन थी कि balbir singh एक बहुत ही अच्छे इंसान और बहुत सबको मोटिवेट करने वाले, कभी भी किसी को डिप्रेस नहीं करते, हमेशा बढ़ावा देते थे। और एक अगर आप एक किसी टीम के कोच है तो ये क्वालिटीज तो होनी चाहिए, क्योंकि यहां पे देखिए सचिन तेंदुलकर ने एक बार बोला था कि देखिए हम सब बहुत अच्छे हैं, हम अपनी फील्ड में बहुत अच्छे हैं, है ना, हमारे पास इतना एक्सपीरियंस है, 20-30 साल हम खुद ही खेल चुके हैं, हमको कोच की जरूरत क्या है इतनी। लेकिन कोच एक बहुत ही हमारा मॉरल सपोर्ट होता है, ठीक है। जब हम गलत जा रहे हैं तो कोच बताता है। कोच का मेन काम है आपको मॉरल सपोर्ट देना, आपको सही रास्ता दिखाना, आपको मोटिवेट करना जब आप खराब खेल रहे हो, और आपकी गलतियां निकालना, ठीक है, क्योंकि कभी-कभी हमको पता नहीं चलती। और जहां दोस्तों ये चीज नहीं होती है फिर वो टीम अच्छा नहीं करती, अल्टीमेटली ब्लेम कोच पे ही आता है, समझ रहे हैं।
उसके बाद दोस्तों बहुत ही प्राउडली इन्होंने रिटायरमेंट लिया, मतलब पूरे hockey से, और फिर ये कोचिंग तो देते रहे, बच्चों को कोचिंग देते रहे। अब भले ही ध्यानचंद की तरह, ध्यानचंद की biography मैंने रिव्यू किया, आप देखिएगा, ध्यानचंद की तरह ये इतने बड़े नाम नहीं हो, लेकिन फिर भी balbir singh जो है grand old man of indian hockey इनको बोला जाता है। एक कमाल के स्पोर्ट्स पर्सन, शानदार करियर। जब भी फील्ड में उतरते थे ना, प्रतिद्वंदी कांपने लगते थे कि यार अब तो हम जीतेंगे ही नहीं। ऐसे अगर प्लेयर्स हो तो indian hockey कमाल है, कमाल ही हो जाए, समझ रहे हैं। और हां, पद्मश्री अवार्ड फर्स्ट रेसिपिएंट थे अगर स्पोर्ट्स कैटेगरी की बात करें, ये भी आपको याद रखना है। उन्नीस सौ सत्तावन में, अ, इनको पद्मश्री अवार्ड मिला था and he was the first recipient in sports category, समझ गए। तो ये लेक्चर था दोस्तों balbir singh, हमारा एक ट्रिब्यूट उनको। भगवान उनकी आत्मा को शांति दे, परिवार को ताकत दे। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.